अगर चावल के साथ दाल खाकर बोर हो गए हो तो चलिए आज बनाते हैं कुछ यूनिक, चटपटा और टेस्टी। तो आज हम बनाएँगे Honey Chilli Paneer पोटैटो। ये टेस्ट में बहुत ही अच्छा लगता है, फटाफट से बन भी जाता है और खाने में बहुत ही मज़ा आता है। तो यहाँ पे Honey Chilli Paneer पोटैटो बनाने के लिए हमें चाहिए पटेटो यानी कि आलू। तो यहाँ पे मैंने तीन मीडियम साइज़ के आलू ले लिए हैं और उन्हें अच्छे से मैंने छील लिया है। चलिए यहाँ पे सारे आलू को मैंने छील लिया है, अब इन्हें हम कट कर लेते हैं। तो आलू को हमें कट करने में थोड़ा सा ध्यान ये रखना है कि हमें इसे मोटा मोटा कट नहीं करना है, इस तरह मीडियम स्लाइस में हमें इसे कट कर लेना है। तो मैंने क्या किया है, आलू को बीच में से कट कर लिया है और इस तरह इसकी स्लाइस निकाल ली है। आप अपने चॉइस के अकॉर्डिंग इसे कट कर सकते हो, लेकिन ये ध्यान रखना है कि बहुत पतला भी नहीं कट करना है और बहुत मोटा भी नहीं कट करना है। तो आलू को हमें धो लेना है, तो दो से तीन बार मैंने आलू को अच्छे से धो लिया है। चलिए अब आलू को हम चढ़ा देते हैं गैस के ऊपर, गर्म होने के लिए रख देते हैं। उसे हमें ओनली ट्वेंटी से थर्टी परसेंट पकाना है, ज़्यादा नहीं पकाएँगे। चलिए तब तक और बाकी सब्जियां हम कट कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने गाजर को छील लिया है और गाजर को भी मैंने इसी तरह बीच में से कट कर लिया है और इस तरह इसके भी मैंने मीडियम साइज़ के पीसेस निकाल लिए हैं। चलिए यहाँ पे आलू को देख लेते हैं। तो 20 से 30 परसेंट आलू पक चुके हैं। पाँच मिनट में आलू बन जाएँगे, मतलब कि कुक हो जाएँगे। तो गैस की फ्लेम को हम ऑफ कर लेंगे। यहाँ पे मैंने ले लिया है एक कैप्सिकम और कैप्सिकम को भी मैं इसी तरह बीच में से कट करके उसके मीडियम साइज़ के पीसेस निकाल लूँगी। आप अपने चॉइस के अकॉर्डिंग वेजिटेबल्स कट कर सकते हो। चलिए मैंने यहाँ पे प्याज भी ले ली है और उसे भी मैंने इसी तरह कट कर लिया है। तो चलिए अब आलू को भी हम छान लेते हैं। आलू थोड़े से ठंडे हो गए हैं तो मैंने एक छलनी के अंदर इसे छान लिया है और एक किचन टाल के ऊपर हमें इसे सुखा लेना है ताकि जो इसके ऊपर एक्सेस वाटर है वो सोख हो जाए और आलू हमारे थोड़े से ड्राई हो जाए। तो यहाँ पे आलू को हमें इस तरह फैला लेना है ताकि फटाफट से आलू हमारे ड्राई हो जाए। पाँच से दस मिनट में आलू ड्राई हो जाएँगे। चलिए तब तक हम चावल चढ़ा देते हैं, क्योंकि ये जो रेसिपी मैं बना रही हूँ उसके साथ चावल अच्छे लगते हैं। अगर आप इसे ऐसे ही खाना चाहते हो तो भी खा सकते हो, लेकिन मुझे चावल के साथ ये बहुत ही पसंद है। मेरे बच्चों को भी चावल के साथ ये रेसिपी बहुत ही अच्छी लगती है। तो मैंने हम तीनों के लिए दो कप चावल ले लिए हैं, उन्हें धो के मैंने उसे पकने के लिए छोड़ दिया है। चलिए चावल हमारे पक रहे हैं, तब तक हम और तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है पनीर, क्योंकि हम Honey Chilli Paneer पोटैटो बना रहे हैं तो यहाँ पे मैंने पनीर भी ले लिया है और पनीर को मैंने इस तरह स्क्वायर पीसेस में कट कर लिया है। अगर आप चाहो तो इसे ट्रायंगल शेप में भी कट कर सकते हो। चलिए अब ले लेते हैं एक कढ़ाई और उसमें डाल देते हैं थोड़ा सा तेल, क्योंकि हमें पनीर और पटेटो को फ्राई करना है। चलिए पनीर और पटेटो फ्राई करें उससे पहले हम एक थाली के अंदर सारे पनीर और पटेटो निकाल लेंगे, एक ही साथ में निकाल लेंगे, दोनों को अलग-अलग रखने की ज़रूरत नहीं है। और अब इसके ऊपर डाल देंगे हम कॉर्नफ्लावर।
कॉर्नफ्लावर डालने से ये जो पनीर और पटेटो है वो ऊपर से क्रिस्पी होंगे और अंदर से सॉफ्ट होंगे। तो इस तरह हमें थोड़ा सा कॉर्नफ्लावर लेके सारे पनीर और पटेटो को हमें कोट कर लेना है। तीन से चार चम्मच जितना यहाँ पे मुझे कॉर्नफ्लावर लगा है। अब हमें चाहिए अदरक। तो यहाँ पे मैंने दो छोटे छोटे अदरक के टुकड़े लिए हैं, उन्हें अच्छे से छील लिया है। अदरक की हमें पेस्ट नहीं बनानी है, हमें उसे एकदम छोटे पीसेस में कट करना है। तो मैंने इस तरह का चॉपर लिया है और अदरक के साथ मैंने आठ से दस करी लहसुन की भी ले ली है और इस तरह मैंने उसे एकदम बारीक चॉप कर लिया है। चलिए अब यहाँ पे देख लेते हैं चावल हमारे पक गए हैं कि नहीं। तो ये देखिए चावल भी हमारे ऑलमोस्ट रेडी है। तो गैस की फ्लेम को ऑफ कर लेते हैं। यहाँ पे तेल भी हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है। तो पनीर और पटेटो को हम फ्राई कर लेते हैं। मैंने सारे पनीर और पटेटो को एक साथ ही डाल दिया है। मीडियम फ्लेम पे इसे मैंने फ्राई कर लिया है। तो इसे हमें गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करना है। मीडियम फ्लेम पे आप फ्राई करोगे तो ये फटाफट से फ्राई हो जाएँगे। आलू हमारे थोड़े से पके हुए थे, मतलब कि थर्टी परसेंट पके हुए थे, तो इतना टाइम नहीं लगेगा। तो यहाँ पे आलू और पनीर फ्राई हो चुके हैं तो मैंने उन्हें निकाल लिया है और जो एक्स्ट्रा तेल था उसे भी मैंने निकाल लिया है। कढ़ाई में मैंने सिर्फ चार से पाँच चम्मच जितना तेल रहने दिया है। अब कढ़ाई में डाल देंगे अदरक और लहसुन, दो से तीन मिनट उसे पका लेना है। फिर डाल देंगे प्याज, प्याज को भी हमें चार से पाँच मिनट पका लेना है। फिर डाल देंगे सारी सब्जियाँ। ऊपर से डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, चिल्ली फ्लेक्स, एक चम्मच विनेगर, एक चम्मच सोया सॉस और तीन से चार चम्मच डाल देंगे केचप। केचप से इसके अंदर बहुत ही खट्टा मीठा फ्लेवर आएगा। चलिए अब यहाँ पे मैंने एक चम्मच कॉर्नफ्लावर को दो से तीन चम्मच पानी में घोल लिया है और उसे भी मैंने इसके अंदर डाल दिया है। एक कटोरी भर के मैंने पानी डाल दिया है और अब एक चम्मच भर के चीनी और एक चम्मच भर के कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे और ग्रेवी को हम पाँच से सात मिनट एकदम लो फ्लेम पे पका लेंगे। तो आप देख सकते हो कि ग्रेवी हमारी एकदम रेडी है। इस तरह की थिक ग्रेवी हमें बनानी है। अगर आपको इससे भी थिक ग्रेवी चाहिए तो आप कॉर्नफ्लोर की क्वांटिटी थोड़ी सी ज़्यादा कर सकते हो। चलिए अब हमने जो फ्राई किए थे पनीर और पटेटो, इसको भी इसके अंदर डाल देते हैं और अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। लास्ट में इसके ऊपर हम डाल देंगे हनी। हनी से इसके अंदर टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है, लेकिन हनी जब इसके अंदर ऐड करें तब गैस की फ्लेम को हमें ऑफ कर लेना है। उसके बाद ही हम इसके ऊपर हनी ऐड करेंगे। तो ये लीजिए हमारे Honey Chilli Paneer potato एकदम रेडी है। इसे मैंने चावल के साथ सर्व कर लिया है। ऊपर से मैंने थोड़े से तिल डाले हैं ताकि देखने में बहुत ही बढ़िया लगे। तो आपको आज की रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब। मिलते हैं जल्दी ही नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय। जय श्री कृष्ण।